हिमाचल प्रदेश के जिला कांगडा में हुई भारी बारिश ने काफी तबाही मचाई है। स्थाने लोगों को तो नुकसान हुआ ही है लेकिन हिमाचल घूमने आए प्रेटकों को भी भारी नुकसान हुआ है। पंजाब के रहने वाले सूफी गायक मनमीद सिंग की मौत हो गई है। मनमीद का शव धरमशाला में करेरी लेक के नस्दीक वरामद हुआ है। मनमीद सिंग अपने दोस्तों और भाईयों के साथ धरमशाला घूमने आए थे। पुलिस ने रात को शव धरमशाला अस्पताल पहुँचा दिया और बुद्वार सुबह पोस्ट मौटम के बाद परिवार के सदस्यों को सौप दिया गया है। सूफी गायक मनमीद सिंग अपने भाई कनपाल व अन्य चार दोस्तों सुखदीप सूरज, अभैसिद्धू, रणबीर सिंग के साथ शनिवार को धरमशाला घूमने आए थे। यह छे दोस्त धरमशाला से रविवार को करेरी लेग घूमने गए थे। रविवार रात को तेज बारिश में ये सभी करेरी में ही रुख गए थे। सोमवार को जब ये वापिस लौटने लगे तो खड को पार करते समय मनमीद सिंग तेज भाव में बह गया। करेरी गाओं में मोबाइल सिगनल न होने के कारण दोस्तों ने ग्रामिनों की सहायता से मनमीद को ढूनने का प्रयास किया। लेकिन कोई सफलता नहीं मिली। इसके बाद स्थानी प्रशासन से संपर्क साथ कर इसे ढूनने का प्रयास किया गया। SSP कांगडा विमुक्त रंजन ने इसकी पुष्टी की है। मनमीद सिंग का सिंगिंग ग्रूप सेन ब्रदस के नाम से मशूर है और वे देश्व विदेश में शो करते रहे हैं।